साथ ही साथ हाल ही में गुजरात में हो रही घटना, जहां पर चालीस हजार से भी ज़्यादा हमारे यूपी, बिहार और राजस्थान के भाई बहनों को बर्बरता से पीटकर, उनकी बातों को नज़रअंदाज कर कर उनको वहाँ से भगाया जा रहा है और उसका एक षड्यंत्र जो रचा जा रहा है वो देश के सामने उजागर आए दिन हो रहा है। दोस्तों, मैं उस भूमि से आती हूँ जहाँ पे श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। श्री कृष्ण जी उत्तर प्रदेश मथुरा में जन्मे थे और आप सबको याद होगा जब कंस का उन्होंने वध किया था, उसके बाद जिस तरीके से जरासंध उनके पीछे पड़े थे, तो उन्होंने कोई और भूमि नहीं चुनी थी, उन्होंने गुजरात की भूमि चुनी थी जरासंध से बचने के लिए। उस समय पर उन्होंने कहा था कुछ साल गुजरात में मैं बिताऊंगा, द्वारका में अपना घर बनाऊंगा, फिर सारी मेहनत और अपनी ताकत को जोड़कर फिर से मथुरा में जाकर ये लड़ाई लड़ूंगा। वहाँ पे गुजरात के लोगों ने, गुजरात के भाई बहनों ने उनको अपना बनाकर अपने साथ रखा। तो आज आप सोच सकते हैं कि वो गुजरात, तब का गुजरात और नरेंद्र मोदी का गुजरात में कितना अंतर है, जहाँ पे वही यूपी, बिहार और राजस्थान के लोगों का सम्मान नहीं किया जा रहा है। बहुत दुख होता है, बहुत दर्द होता है और बहुत पीड़ा भी होती है कि जब आप चुनाव लड़ने जाते हैं तो उत्तर प्रदेश और बिहार को अपना घर जैसा बताते हैं। अस्सी में से बहत्तर सीट पाने के बाद जिस इंसान का ना लेना एक ना देना दो उत्तर प्रदेश की धरती से रहा हो, फिर भी उत्तर प्रदेश की धरती आपको बनारस से चुनकर भेजती है। उसी धरती के लिए काम करने के बजाय अब वहाँ के लोगों को, जो प्रवासी हैं दूसरे राज्यों में, उनको दखे धकेल कर, उखाड़ कर जो फेंकने का काम किया जा रहा है, वो षड्यंत्र रचा जा रहा है, वो देश के सामने है। आज माहौल ये बन गया है और आलम इस तरीके का है कि आज वो यूपी, बिहार और राजस्थान के प्रवासी गुजरात में दो राहें पर हैं। ना काम करने की जगह है, ना पेट में रोटी है, ना सम्मान है, ना स्वाभिमान है। अतः सिर्फ पीड़ा और घोर अपमान है। मैं मोदी जी से पूछना चाहूंगी, आप क्या कर रहे हो इस बात पर श्रीमान?
एमपी बनकर आए उत्तर प्रदेश से, वोट मांगे बिहार से, और आज उन्हीं को आए दिन प्रताड़ित कर रहे हो और उनकी घर वापसी करने की कोशिश कर रहे हो। बस यहाँ पर ही बात ख़त्म नहीं होती है। ये जो भारतीय जनता पार्टी की मानसिकता है, जहाँ जहाँ भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य हैं वहाँ पे स्पष्ट नज़र आ रही है। अब महाराष्ट्र में भी ये आवाज़ उठने लग गई है और वहाँ से उठ रही है और उस व्यक्ति से के सामने उठ रही है, व्यक्ति उठा रहे हैं जो गुजरात सरकार के, जब नरेंद्र मोदी जी बाकायदा मुख्यमंत्री थे, उनके स्टेट गेस्ट बनकर गए थे राज ठाकरे, वो भी उनको यूपी, बिहार और राजस्थान के लोगों को महाराष्ट्र से हटाने की बात कर रहे हैं। क्या बिगाड़ा है इन लोगों ने? मैं खुद महाराष्ट्र से हूँ, उत्तर प्रदेश से आई हूँ, मैं उसको अपना उतना ही घर मानती हूँ जितना वहाँ महाराष्ट्र के लोग मानते हैं। मैं वहाँ पर उतना ही काम करती हूँ और सारे यूपी के भाई बहन, बिहार के भाई बहन जो वहाँ पर काम करते हैं, अपना घर समझकर काम करते हैं। अर्थव्यवस्था में वो उतना ही योगदान दे रहे हैं जितना बाकी के वहाँ के लोग दे रहे हैं। तो ये जो घोर षड्यंत्र जो रचा जा रहा है महाराष्ट्र के बाद, वही काम हम देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के शासित मेघालय में। आप सभी को याद होगा किस तरीके से सिक्किम में भी, शिलोंग में भी सदियों से पंजाब और यूपी से आए हुए लोग जो वहाँ पर अपना घर बनाए हुए थे, उनको भी घसीट कर निकालने का काम, धमकियाँ, डराना, धमकाने का काम भारतीय जनता पार्टी के गुंडों ने किया है। यहाँ तक कि ये भी वार्निंग दे दी गई थी कि आप जल्द से जल्द जो भी आपकी प्रॉपर्टीज़ हैं, संपत्तियाँ हैं, उसको वाइंड अप कर कर यहाँ से निकल जाएं, वरना आपके घरों को आकर तहस नहस कर देंगे, आपका जीना हराम कर देंगे। वही आप देख रहे हैं किस तरीके से आसाम में चल रहा है। एनआरसी की आड़ में वही हमारे यूपी, बिहार, राजस्थान के भाई बहन को टारगेट किया जा रहा है। अति तो ये हो जाती है भाई और बहनों कि 121 करोड़ की देश की जनता में से अमित शाह जी 100 करोड़ को घुसपैठिए बता देते हैं। ये तो आलम है इस सरकार का।
और ये भी नहीं भूलना चाहिए किस तरीके से, क्यों इस तरीके का माहौल आज गुजरात में पनप रहा है। ये विजय रूपाणी जी हैं जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, जिन्होंने कहा था जैसे ही फिर से इनको सत्ता मिलेगी तो 20% से ज़्यादा जो सरकारी नौकरियां हैं उनमें यूपी, बिहार और राजस्थान के लोगों को नौकरियां नहीं दी जाएंगी। 80% वहाँ की जनता के लिए रखी जाएंगी, 20% से ज़्यादा, भले ही वो कितना मेहनती हो, ईमानदार हो, योग्य हो, पर उनके लिए जगह नहीं दी जाएगी। इसीलिए ये जो बढ़-, बढ़ती हुई मानसिकता है, आज वहाँ में जिस तरीके का क्रोध सामने दिखता आ रहा है, सामने आता जा रहा है। और हमें बिल्कुल भी ये बात नहीं भूलनी चाहिए किस तरीके से कच्छ में हमारे जो सिख भाई थे जो वहाँ पर काम कर रहे थे, वो भी पंजाब, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के वहाँ पे सालों से वहाँ पर रुके हुए थे, उनको भी निकालने का काम इस सरकार ने किया है। तो ये बात तो आज बहुत स्पष्ट हो गई है कि भाजपा ही पहले धर्म के आधार पर, फिर ज़ुबान के आधार पर, फिर खान-पान के आधार पर, फिर वेशभूषा के आधार पर, और अब इस हालात पे आ गए हैं, इस तरीके की ध्रुवीकरण हो गया है, इस तरीके की मानसिकता पनपने दे रहे हैं, इस तरीके का जहर फैलाया है, जहाँ पे आपकी आर्थिक स्थिति क्या है उसके आधार पर आपका बंटवारा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर सीधे-सीधे रूपाणी जी और नरेंद्र मोदी जी को इस बात का जिम्मेदार मानती हूँ, जिस तरीके से हिंसक घटन-, घटनाएं वहाँ के प्रवासियों के साथ की जा रही हैं और उन पे दबाव डाला जा रहा है वहाँ से हटने का, और अगर ये जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है और राम राज्य की जो बात होती है उसके लिए वो तैयार नहीं है, तो हम उनसे कहते हैं अपनी अपनी गद्दियाँ छोड़ो, क्योंकि आपको कोई दायित्व नहीं है इस जिम्मेदारी को और इतनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी को संभालने का। आप लोगों के पास कोई प्रश्न हो इस मुद्दे पर मैं ज़रूर लूँगी, पर उससे पहले एक और बहुत इम्पोर्टेंट खबर आई बिहार से, और वही बिहार है जहाँ पे सुशासन बाबू और जुमला बाबू की सरकार बनी हुई है। वही सरकार है जो महिलाओं के अधिकारों की बात करती थी, और आज वही सरकार है जहाँ पर पहले तो वो शेल्टर होम में जिस तरीके से बर्बरता, रेप, सेक्सुअल असॉल्ट की घटनाएं सामने आई और किस तरीके से उस आरोपी को बचाने की कोशिश की गई, आज वहीं में और वहीं से फिर से खबर आई है किस तरीके से 70 लड़कियों पे एक गवर्नमेंट हॉस्टल में उनके साथ जो घटना होती है, शर्मसार करने वाली घटना होती है, वहाँ पे लड़के घुसकर, क्योंकि वो लोग उनको जो सेक्सुअल असॉल्ट करना चाहते थे वो उसको डिफेंड करती हैं और झगड़ती हैं, तो वही लड़के वापस लौटकर 35 लड़कियों को इतनी बुरी तरीके से मारते हैं कि उनको हॉस्पिटल जाना पड़ता है। आज हम महिला अधिकारों की बात करते हैं, सुरक्षा की बात करते हैं, हम उनके अधिकारों की बात करते हैं, सशक्तिकरण की बात करते हैं। आज महालया है, कहते हैं महा माँ दुर्गा पृथ्वी पर पधारी थी महिषासुर से लड़ाई करने को, और आने वाले कुछ दिनों में नवरात्र आएंगे। नवरात्र के 9 दिन में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 दिन का व्रत भी रखते हैं। मैं उनसे बस एक चीज़ कहूँगी, इन 9 दिनों में नरेंद्र मोदी जी अपने ने जो देश की महिलाओं से वादा किया था वो 9 वादों को ही याद कर लें। और वो 9 वादे क्या थे? महिला सशक्तिकरण के लिए उनके जो 33% रिजर्वेशन बिल की बात की थी उसका क्या हुआ, उसको कभी याद कर लें। हमारी देश की बेटियों को एक सुरक्षित माहौल देने की बात की थी, पर आप लोग आज आरोपियों के साथ खड़े हुए हैं, उस पर कब कार्रवाई होगी? चुनावी वादा किया था कि हर डिस्ट्रिक्ट में रेप क्राइसिस सेंटर बनेंगे, सत्ता आते ही 36 कर दिए गए और आज तक किसी को नहीं पता उसमें से एक भी तैयार है या नहीं। चौथे दिन पे मैं उनको याद दिलाना चाहूँगी कि अगर बार बार आप उज्ज्वला स्कीम की बात करते हैं कि हम लोगों ने महिलाओं को फ़ायदा पहुंचाया, जो बढ़ती हुई तेल के दामों का हाल है आज और जो आलम है, क्या वो गरीब घरों की महिलाएं फिर से रिफिल करा पाएंगी उन गैस के चूल्हों को, गैस के सिलेंडर को जो आपने सब्सिडी के के माध्यम से भी अगर देखा जाए तो अनअफोर्डेबल कर दिया है। पांचवें दिन का मैं उनसे सवाल पूछना चाहती हूँ कि खुद सीएजी रिपोर्ट आप बात करते हैं कि हमने महिलाओं को सम्मान दिया, टॉयलेट्स बनाए, हर क्षेत्र में टॉयलेट्स बनाए। सीएजी की रिपोर्ट खुद बताती है कि किस तरीके से आपने टॉयलेट्स तो बनाए हैं पर वो यूजेबल टॉयलेट्स नहीं है जहाँ पे ना पानी है ना किसी तरीके की सुरक्षित माहौल है। छठा सवाल जो मैं पूछना चाहती हूँ नरेंद्र मोदी जी से, और मैं उम्मीद करूँगी कि वो ध्यान रखेंगे जब वो अपने 9 दिन का नवरात्रा कर रहे होंगे, कि 5 पैसे का जो आपने बजट एलोकेशन किया है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में, और शायद 5000 करोड़ का प्रमोशन किया है अपने लिए, वही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को लेकर, कब उन बेटियों को उनका सम्मान मिलेगा? आठवें दिन का सवाल मैं उनसे पूछना चाहूँगी कि आए दिन महिलाओं पे सोशल मीडिया पे जिस तरीके से अभद्र टिप्पणियाँ की जाती हैं, कब नरेंद्र मोदी जी उनको प्रोत्साहन ना देकर उनको अनफॉलो कर कर कब जवाबदेही तय नहीं होंगी?
और लास्ट जो मैं कहना चाहती हूँ, आए दिन महिलाओं पे, जिस क्षेत्र से वो खुद आते हैं, बनारस से, जिस तरीके से युवतियों पे वायलेंस सामने आता है, उनको चुप कराने की कोशिश करती हैं, उनके रहने पे, खाने पे, पीने पे, वेशभूषा पे सवाल उठाते हैं, वो मानसिकता कब तक पनपने देंगे? ये मेरे उनसे नौ सवाल हैं, नौ दिन की नवरात्रियां हैं। मैं उम्मीद करूंगी इस नौ दिन की नवरात्रियों में जब भी, भी वो देवी का पूजन करेंगे, वो देश की हर महिला का भी ध्यान रखेंगे जिनके साथ उन्होंने इतनी बड़ी धोखाधड़ी की है और उनको धोखा दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद।